जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge with Sonu में। दोस्तों, जैसा कि मैं जानता हूं, जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनमें से कई लोग होंगे जो IAS की तैयारी कर रहे होंगे, वो कई लोग होंगे जो PCS की तैयारी कर रहे होंगे और कई लोग ऐसे भी होंगे जो दोनों की तैयारी कर रहे होंगे। तो मैं जानता हूँ केवल पैसों के लिए ही आप लोग IAS या PCS बनना नहीं चाह रहे होंगे। हाँ, फिलहाल चाह भी रहे हो सकते हो, लेकिन मैं ये मान के चलता हूँ कि हमारे YouTube channel पर ज़्यादा से ज़्यादा वो लोग हैं जिन्हें अपने समाज से, अपने देश से भी प्यार है। तो दोस्तों, कम से कम जय हिंद का तो रिप्लाई आप लोग कर दिया करो कमेंट में, अच्छा लगता है। मैं भी आप लोगों की तरह ही देश प्रेमी हूँ। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, आपने कुछ चीज़ें सुनी भी तो होंगी, लेकिन आज मैं आपको फील भी कराता हूँ। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक था वीडियो में विशेष तौर पर कि जब कोई व्यक्ति IAS अधिकारी बन जाता है और वह अपनी पावर का इस्तेमाल अपने डिस्ट्रिक्ट में, मतलब जहाँ का वो रहने वाला है, वहाँ करना चाहता है। और ये क्यों करना चाहता है, पहले इस पे बात करते हैं, और क्यों ना करे, क्योंकि आप सब जानते होंगे कि इस समाज में जो भी व्यक्ति आता है वह ये चाहता है कि उसके लिए लोग जानें, उसका सम्मान करें, उसके नाम से, उसके काम से उसकी पहचान हो। तो इसी बीच लोग अपने आप में अपने समाज के लिए और जहाँ वो रहा है उस क्षेत्र के लिए कुछ ना कुछ करना जरूर चाहते हैं। जितना उन पर हो सकेगा वो उतना करते हैं। तो इसी बीच चलिए अब बात करते हैं कि वो किस टाइप से कर सकते हैं अपने ज़िले में। दोस्तों, मान लीजिए कि आप IAS अधिकारी बन जाते हैं, तो दोस्तों एक लेवल तक की आपकी पहचान तो IAS बनने से ही हो जाती है। आपके डिस्ट्रिक्ट में, अपने स्टेट में, अपनी इंडिया में। इंडिया में भी कौन लोग जानेंगे? इंडिया में आपको वो लोग जानेंगे जो IAS की तैयारी करते हैं या जो किसी भी मीडिया कंपनी में काम करते हैं या मीडिया में रिपोर्टर हैं, जो भी हैं वो आपको जान जाएंगे। उसके बाद और रही बात आपके डिस्ट्रिक्ट की, तो आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने आपके पहचान वाले थे, दोस्त थे, रिश्तेदारी थी, वो लोग जान गए, उनके द्वारा अन्य लोग भी जान जाएंगे। तो लगभग कुछ इस तरह की आपकी पहचान तो ऐसी हो जाती है। इसके बाद दोस्तों स्टेज नंबर 2 पर आते हैं। अब आप क्या हुआ कि आप IAS अधिकारी बनकर अपने डिस्ट्रिक्ट या ज़िले में आते हैं। अपने ज़िले में आने के बाद एक तो जैसे ही आप आएंगे तैसे ही आपके स्वागत में लोग मिलने आएंगे, आपसे बातचीत करेंगे कि आप किस प्रकार से कहाँ काम कर रहे हैं और ये सब होगा। उसके बाद क्या होगा, आपको समस्याएं भी बताई जाएंगी। तो सबसे पहली बात यह है कि अगर कोई समस्या ऐसी है कि आप अपने ज़िले के DM या कलेक्टर से मिलने जा रहे हैं, तो सबसे पहले उससे फ़ोन पर बात करेंगे और अपना इंट्रोडक्शन मतलब परिचय देंगे और बताएंगे कि मैं भी एक IAS अधिकारी हूँ और इस इस पद पर अभी वहाँ पर मेरी तैनाती है, मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। तो एक तो नंबर ये हो गया कि वो आपसे ना नहीं कर पाएंगे मिलने के लिए, क्योंकि आप एक खुद IAS अधिकारी हैं, तो इसलिए आपकी जो पद है उसकी वजह से वो आपसे मिलेंगे।
अब मिलेंगे, बात करते हैं कि यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आ गए हैं। आप चाहें तो सिंपली उनसे मिल सकते हैं, चाहें तो अपने साथ बहुत से लोगों को ले जाकर उनसे मिल सकते हैं। अगर आप बहुत से लोगों को ले जाते हैं अपने मोहल्ले, अपने कस्बे, अपने गांव के, तो उसकी एक अलग ही बात हो जाती है। मीडिया भी उस चीज़ को रिपोर्ट करेगी कि आखिर ये लोग क्यों आए हैं, तो आपकी जो भी बात थी, जो भी समस्याएं थी आपके क्षेत्र की, वो जल्दी सुनी जाएंगी। और अगर आप अकेले जाते हैं तो डिपेंड करता है कि उस ज़िले का जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या कलेक्टर है वो कैसा है। अगर वो सही है तो जल्दी से जल्दी उस पर कार्रवाई करवाएगा और उसे ठीक करवाएगा। ऐसा कोई अधिकार नहीं है, मैं आपको बता दूं कि आप अपने ज़िले में खुद से कोई ऐसा काम कर पाएँ। आप केवल वहाँ के अधिकारियों को बोलकर ही काम करवा सकते हैं, अन्यथा आपके पास ऐसी कोई शक्ति नहीं होती कि आप खुद से कर पाएँ। मैं आपको जो बता चुका हूँ कि भाई है कि जब आपकी पहचान हो जाती है तब आपको मीडिया भी आपकी बातों को रिपोर्ट करती है, कवर करती है कि अच्छा इस ज़िले के IAS अधिकारी ने अपने ज़िले के लिए ये बोला, तो उसको अन्य भी अधिकारी नोट करते हैं और जल्दी से जल्दी उस कार्य को करने की सोचते हैं, क्योंकि नहीं सोचेंगे तो उनकी प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी और मीडिया उसके लिए दिखाएगी कि ये IAS अपने ज़िले के लिए इन समस्या को दूर करना चाह रहे हैं और यहाँ के अधिकारी काम नहीं कर रहे हैं। हाँ तो दोस्तों, इस प्रकार से आप अपने ज़िले की समस्याओं को दूर करा सकते हैं और वही समाज में, अपने ज़िले में अपनी पहचान और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, ये था प्रोसेस जो आपके साथ मैंने शेयर किया। Thank you.